दोस्तों तो वर्ल्ड कप का माच नंबर टू खेले जाने वाला है इंग्लेंड और अफगानिस्तान के बीच में और ये मैच खेले जाने वाला है पर्ग स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया में और अगर आप लोग अपने लिए फैंटेसी की एक टीम मलाने के सोच्छे होना तो आज के इस वीडियो पे हम लोग डिसकस करने वाले हैं दोनों टीम के पॉसिबल प्लेइंग 11 के स्टाट्स के बारे में मेगा ग्रांड लीग के पंड प्लेयर कौन से हो सकते हैं आप लोगों के लिए वो डिसकस करूँगा साथी साथ बताओंगा कौन से प्लेयर अभी इन है दोस्तों फटा फट से इस वीडियो को बिना अदेरी के स्टार्क करते हैं सब्से फहले वन्यू कि मैं बात करूं तो दोस्तों अगर आप ठीक है वो मैच पाकिस्तान और उस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था तो अगर आप लोग पॉर्ट स्टेडियम की मुझे से बात करोगे न तो जो दो मैचेस हुए हैं यहां पर अभी तक इंटराशनल उस पे तेईस विकेट गिरे हैं दो मैच पे पेसर को 20 विकेट मिले हैं और स्पिनर को से यहां पर 2 विकेट मिले हैं अगर आप लोग यहां पर देखोगे तो ब्लस यहां पर अच्छे घासे जाएंगे और पेसर को यहां पर आप लोगों को अडवांटेच दिखेगा तो पिछे बारा में पता चल इंग्लैंड के टीम और अफगानिस्ता की की में अगर क्बारिशन बात है इंग्लैंड teem अपर एंड करेंड इंग्ड मेंद की ओथ का एंग्लैंड भून है प्लेयर की हर बहुत ऐधार है और रॉंड वाले सेक्छन पर आपलोगे को काफ़ी प्लेयर लीजेगा और अफगानिस्तान के कम प्लेयर को लेकर आप लोगों ने अपने लिए टीम बनाना है ओके विकेट कीपर वाले से अगर मैं स्टार्ट करूं तो इंग्लेंड के टीम पर स्क्वाट पे आप लोगों को जौस बटला फिल्प सॉल्ट खेल दिखेंगे साथ ही साथ आप लोगों को विकेट कीपरिंग करते हुए भी देखते हैं तो विकेट कीपरिंग के भी कुछ पॉइंट मिलेंगे क्यों क्योंकि एक्स्पेक्टेशन यही है कि अफगानिस्तान के ज्यादा विकेट जाएंगे अगर अफगानिस्तान के ज्यादा विकेट जा रहे हैं तो ऑफिस सी बात है विकेट कीपर रोल प्ले करेगा अच्छा खासा और विकेट कीपर इसे अच्छे खासे पॉइंक्स बिलेंगे प्लस बैटिंग में तो शांदार फॉर्म पे यह रहता ही है ठीक है इसी लिए मस्ट मिट प्लेयर होगा जौस बडला दोस्तों और आप लोगों के लिए कैप्टेन का भी एक अच्छा कंटेंडर रहेगा वहीं बात करूं आप लोगों से रामनुला गुर्बास की तो रामनुला गुर्बास को देखो 32 मैच पे 25 का इंका अबरेज है ठीक है स्टार्टिंग पे बाटिंग करने आएगा ओपनिंग बट अगर इन टीनों में से आप लोगोंने दो प्लेयर को चूज करना है अगर आप लोगों गुर्बास को चूज करते हो ना अपने टीम पे तो इब्राहम जद्रान और नजीबुला जद्रान में से किसी एक को लेना होगा इनिशली बॉल मूफ करती है दोस्तों मैं आप में 25 का अबरेज है और 32 में पांच बार हाफ सेंचूरी बना चुका है ओनली एक ही डिसद्वांटेज है कि इंगलेंड का जो बॉलिंग लाइना पहना वह शांदार है और यहां पर पेसर को अच्छे खासे विकेट्स मिलता है तो इनिशली नए बॉल पे स्ट्रॉगल करत हुआ दिख सकता है तो चांसे ज्यादा रहते हैं हमेशा से आउट होने के तो यह डिसद्वांटेज है अड्वांटेज भी क्या है वह मैंने आप लोगों को बता दिया है चलिए दोस्तों अब चलते हैं बैटिंग वाले सेक्षिन पे लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर आपको डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को मिलने वाला है पंद्रसों रुपे का इंस्टेंट बोनस प्लस परस्टाइम डिपॉसिट अगर करोगे और एक कोड दे रहा हूं इस कोड को अगर आप लोग यूज कर लोगे तो समझ लोग की आप लोगो को 20 पोसेंट रियल सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब को पक्का से डाउनलोड कर लेना साथी साथ दोस्तों इस अप पर इतना कम कॉंपेटिशन है कि अगर आप लोग मेगा क्रांड लीग इवेंट में अपनी बी स्टीम मना कर डाल दोगे ना सहीं बता रहा हूं महिंद्रा थार जीतने की सब्सक्राइब बहुत ज्यादा आप लोगों की बढ़ जाएगी मिस मत करना पक्का से नीचे डिस्क्रिप्शन से आप को डाउनलोड कर लीजेगा चलिए अब चलते हैं बैटिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो यहां पर जौस बटलर के साथ ओपनिंग करते हुए दिखते हैं आप लोगों को एलेक्स हेल्स अगर आप लोग मुझसे पूछोगे न शांदार प्लेयर है दोस्तों अगर बॉलिंग अठाग देखोगे अफगानिस्तान की उतनी शार्प नहीं है तो यहां पर एलेक्स हेल आप लोगों के लिए एक बह दिखान रखना चोरासी का जो यह रिकॉर्ड आना यह इसी वेन्यू पर आ रखा है तो वेन्यू इसे पसंद है ज्यान रखना मस्ट प्लेयर आप लोगों के लिए डेविड मिलान की अगर मैं बात करूं तो यह शांदार प्लेयर है तो जैसे जॉस बटलर आना वैसे और सेंचुरी मतलब 51 मैच पे 15 मैच पे इंपैक्ट फूल पारी इसका मतलब हर तीसरे मैच पे एक इंपैक्ट फूल पारी आती है मतलब प्लेयर शांदार है मस्ट पिक प्लेयर है आप लोगों ने अपने टीम पर रखकर चलना है ओके बात करूं उसके बाद खेलने आए यह आप लोगों के हरी ब्रूक हरी ब्रूक की अगर मैं बात करूं ना दोस्तों देखो अगर आप इंग्लेंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स पे बैटिंग करने आ रही है और अगर आप लोग टॉडर जैसे एलेक्स हेल्स हो गया डविट मलान हो जौस बटलर को तो आप ल नहीं करती है तो दोस्तों जो टॉडर्स के प्लेयर है ना इंग्लेंड के जौस बटलर हो गया अलेक्स हो गया डेविड मलान हो गया यहीं पूरे मैच को खंदम कर सकते हैं इस बात को ध्यान रखना कट टीम लॉजिक आप लोग इस्तमाल कर सकते हो अगर अफगानिस्तान के टीम फर्स इनिंग्स पर बैटिंग करने आप यह तो ठीक है बागी जैसे मैंने बताया अगर इन दोनों में से एक प्लेयर को अगर आप लोग लेते हो तब आप लोग को सोच सकते हो बट ऐसा भी हो सकता है दोस्तों देखो लियाम लिविंग स्टोन को प्रमोट किया ज कर सकते हो बट मुझे ऐसा लगते हैं आप लोगों ने ज्यादा प्राइटी देना चाहिए तो यहां से में पास दो ही आप्शन रहते हैं एलेक्स हेल्स और डैविड मला इनी के बीच में मैं डिफरेंशल क्रियेट करके चलूंगा या तो मैं दोनों को ही लेकर चलूंगा कि अगर बात करो अफगानिस्तान की बैटिंग आइनप पे तो यहां पर आप दोगों को अच्छा नहीं है लास्ट के चार मैच से फ्लॉपी चल रहे हैं इब्राहम जदरान की मैं बात करो तो यह प्लेयर शांदार है दोस्तों यहां देखो 42 40 35 64 लास्ट के चार मैच से य अपने टीम पर हट करी चलना है 23 मेच 13 का आबरेज है बट रीसेंट फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है और आप लोगों को 30 से 40 रण की पारी हमेशा खेलते हुए दिखते हैं इंपोर्टेंट पिक प्लेयर है आप लोगोंने अपने टीम पर हट कर चलना है अच्छा नज फोर नजी पूला सद्रावनत Kollege थिक है नजीम पूर् herumनुला गुर्बाज इन दोनों के बीच में आप लोगोंने डीसेंट रिख सददा या तो रमनुला गुर्बाज को लेकर चलना आप लोग नजीर है व्हैशन को लेकर चलना अब यह आपके ऊपर किसम के लेकर करशे हो ठीक है तोड़ा कम लोग इने कैप्टन रखेंगे बठावर तोड़ बैटिंग करते हैं अगर चल गए तो अच्छे खासे रन बना कर देंगे आप लोगों को प्लस जॉस बटलर तो रहेंगे ही रहेंगे आप लोगों के लिए बागी अफगानिस्तान के टीम से मैं किसी क मैच का क्याटन कौन होगा उसके कितने पॉइंट्स होंगे सेगिंड आप लोगों ने मुझे बताना है कि इस मैच पे सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा और कितने विकेट लेगा दोलों कोशन के सही जवाब देकर आप लोग एक लाफ रुपे तक का कैश होड बिन कर सकते हैं तो पाटिसिपेट पका से कीजि objeto वहィ तो यहाँ पर आप लगों को मौमत नभी खेलते हुए दिखेंगे अब देखो इन से किस प्लेयर को सेलेक्ट करना है उसे ध्यान से देखो बैंग स्ट्रोक की अगर मैं बात करूं तो बैंग स्ट्रोक सेकंड डाउन पोजिशन पर बैंडिंग करने आएंगे प्लस पिछ यहां पर पेसर को सपोर्ट कर रही है तो हो सकता है कि मोहिंग अली से ज्यादा ओवर यहां पर बैंड स्ट्रोक को मिलते हुओ है ठिके क्योंकि चार कोर बॉन शोंग को गया मोहिं लिंग सटोन के भीच पर बॉलिंग के बीच में बाउन भालीं शेयर किया जाएगा चांसे ज्यादा है कि बैंड का यहां पर ज्यादा देगी प्लस बैंड कर Sum कर वे बहूं कि ड़ोनिंग करता हुए दिखेगा आप लोगों को अच्छी यौर्ग क्लैंट की बालिंग करता है व्यक्ट निकाल रहा है रीसेंट फॉर्म बहुत शांदार है एक तौ आप यहां से साम करल को लेकर चलना क्लियर ओके अब आजाओ आप लोग अफगानिस्तान की और सब्सक्राइब मिलेगा प्लस एक अड़्वांटेज यह है कि आपने सारे ओवर करते हुए दिखेंगे आप लोगों को ठीक है लगबग हर मैच में अपने पूरा ओवर कंप्लीट कर लेते हैं तो एक मस्ट प्लेयर बनेंगे आप लोगोंने पिक करकर ही चलना है अगर मैं बात करूं तो इन्हें आप लोग चाहओ तो छोड़ सकते हो क्योंकि स्टार्ट्स कुछ खास है नहीं तो यहां से जो तीन प्लेयर बने कौन बने मुहमत नभी बने मुहमत नभी को आप लोग सकते हो इस बात को ध्यार लगना क्यों क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगा अगर बाइचांस एक विकेट निकाल लेता है और तीस रन कर जाता है ना तो वीसी का एक अच्छ आशिया कंस एक अब आजओ दोस्तों वाले सेक्शन पे बाइंग वालिंग वाले तो खेलते हुए दिखेंगे अब पर नहीं खेलते हैं तो आप लोगों को यहां पर उ स्यक्रें किसी एक को खेलना या और भी Emir pack के चेलेंगे क्योंकि स्पिनर के आप्शन नहीं है टीम के पास दूसरे बागी यहां पर आप लोगों को मापूड खेलते हुए दिखेंगे जो की रीसेंट फॉर्म शांदार चल रहा है इनका मापूड का यहां देखो तीन विकेट तीन विकेट तीन विकेट ठीक है ओके डेक हम और ब्रेक बॉलिंग करते हैं ठीक है उसके बाद आप लोगों को नवी नूल हंक दिखेंगे जो कि आप लोगों को डेथ पर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे अच्छा अब किन बॉलर उसको पिक करना उस बात को ध्यान से देखो देखो एक तो आप लोग मापूड को अबलिंग करने आती हैं तो आप लोग रशित खांट को पिक कर ना क्यूंग मालूने का पाव क्ले के बाद इसके बालिंग मिलती है तो मालों ये लगबग लगबग आप लगबग आप लगवों को 14 से 16 अवर तक बॉलिंग करता हुआ दिखता है तो उसे विकेट मिलने के चांसे रहते हैं प्लस साथी साथ दोस्तों 71 मैच पे 118 विकेट से चार विकेट चार बार रहा है पांच विकेट दो बार है इस बात को दिहां टर्टना के अच्छा मुझा अगर बात करो तो परिस्तान की टीम फर्स इनिंग्स पर बॉलिंग करने आती है तो डिट के बॉलर्स ज्यादा इंपोर्टेंट रखते हैं मुझे उस केस पर मैं आप लोगों को सज्जेस्ट करूं का कि आप लोग फजलक फरूकी को लेकर चलना फजलक फरूकी अच्छी बॉलिंग करता है ड इस बात को द्यान रखना क्योंकि यह लोग आराम से खेल जाएंगे और यहां पर एक और बात देता हूं आप लोगों को क्या क्या करना चाहिए यहां देखो यहां पर एक तो मुझीबूर रह्वान के जगह फैजलक फरूकी को आप लोग ट्राय करना अगर अफगानिस्तान की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो यहां से मैं फैजलक फरूकी को भी हटा दूँगा यहां पर मैं फैजलक फरूकी के बदले यहा यहां पर फ़रुकी को रखूंगा अगर अफगानिस्तान की डीम करने आती है तो तो मैं फ़रुकी को नहीं रखूंगा ऊपर नजीब उल्ला जदरान को रखूंगा यहां मैं रखूंगा रामनुला के बागी एलेक्सल दीमला मेरे टीम पर है मौमद अभी को मैं वी सी लेकर रिस्क लूँगा जॉस बटना मेरे कैप्टन होंगे बैंट स्ट्रोक्स और सैंकरन होंगे और मार्पुड और क्रिस वोक्स होंगे तो यह मेरे टीम रहेगी दोस्तों अगर माइवन स्ट्रिप्षयन को डॉंड करना है कहा से डाउंडोर करना है नीचे description और comment section पर आपका लिंक को क्लिक करके एकट अब socio से डाउनओ करना अब 16 कुल का Isles a 70% रियल एक्स्टर कैश और मौका हर मैच पे महिंद्रा हार जीतने का बागी all the very best hopefully आपके दोरा बना गई टीमी इस मैच पे मेगा क्रैंडिक विन करके आए धन्यवाद दोस्तों